खसता ठेकवा बनाने की सबसे आसान तरीके बताऊंगी कि पहली बार में आप भी पिल्कुल पर्फेक्ट बना लोगे नमस्ते फ्रेंड्स जट पर ट्रेसी भी स्टार्ट करते हैं घर के किसी कप या कटोरी को सेट कर लीजिए उसी से सारे मेजर्मिन कीजिए मैं ले रहे हुए है पर चायवली कप से 6 कप मैदा और वर्जन में 500 ग्राम अप मैदा के जगा आटा भी यूज़ कर सकते हैं वीचो वीचे गड़ा करके उसमें एट करना है एक कप भरके वेजिटेबिल ओयल वर्जन में 100 ml है और सारे मेजर्मेंट मैं कब से भी बता रहे हूँ और वर्जन में भी ताकि आपको जैसा सुभी दहो आप ऐसा कर पाए पहले रफली मिक्स कर लीजिए फिर दोनों हादिली से मल मल कर मैदा और ओयल को अच्छे से मिक्स करना है फ्रेंड्स स्टेप पर स्टेप में जैसे बता रहे हूँ आप ऐसा ही सारे इंग्रेडियन्ट रेशियों में मिक्स कर लोगे न तो आपको कोई सिकायद नहीं होगी कोई लम्स नहीं रहने चाहिए और ऐसे मुठी बन जाएना तो समझ जाए कि मौईम बिल्कुल परफिक्ट है सास में अट करना है धाई कप पॉडर सुगर वजन में 250 ग्राम है नॉर्मल चीनी को ग्राइनर पर पेस्ट करते हैं आसानी से इसकी पॉडर बन जाती है थोड़ा सौफ हाथों से मलकर अट कर दीजिए इससे बहुत अच्छा सवाद आएगा थेकुआ में आधा चमच इलेजी पॉडर बहुत बड़ी अप फ्लेवर के लिए आधा कप सूजी इससे अच्छा क्रिस्पीनेस आएगी सूजी बिलकुर अप्शनल है आप चाहे तो इससे स्किप कर सकते हैं आधा सूखा नारियर ले लिया हमने इसे ग्राइनर में रुख रुख कर एक से दोबर चलाने पर यह अच्छा सा दरदरा सा हो जाएगी एक कप ग्राइन के भी सूखा नारियर एड कर दिया हमने आप चाहे तो और फिर ड्राइफ फूट्स एड कर सकते हैं या फिर इसे स्किप भी कर सकते हैं अब इन सारे इंग्रेडियन को अच्छे से मिक्स कर देना है इस तरीका से बनाने का फाइदा यह है कि एक तो आपको पानी का टेंशन नहीं कि कितना पानी लिया जाए और दूसरा मिक्स्चर रेडि करके जब मंग चाहे तब थोरा थोरा बना सकते हैं दो का गिला होने का टेंशन नहीं क्योंकि पानी तब ने एट किया ही नहीं तो चीनी पिग लेगी नहीं और जब फ्राइ करना हो तो थोरा थोरा पानी का चिरकाव देकर मिक्स करके टाइट लड़्डू बना लेना है कुछ लड़्डूएं बन जाए तो बाकी मिक्सचर को ढखका रख दीजिए और आगे का प्रोसेस कर लेना है ये है ठेकुआ बनाने वाला च्छाच तरह तरह का च्छाच आपको मार्करिक्ट में मिल जाएगी ठेकों में बनिया से डिजाइन लाने के लिए हम इसका इस्तमाद करते हैं इसे पहले ओयल से ग्रीस कर ले रहा है फिर इसके उपर लड़्डू रखकर प्रेशर देकर चप्टा करने पे इस पे डिजाइन आ जाएगी साइट में जो दरारे आई है उसे उंगलियों से ठीक कर लेना है तो फ्राइ करने पे तूटकर बिखरेंगे नहीं कुछ पीसे समने इस तरह से रेडी कर लिए है और हाफ रेट्स अगर आपके पास शाच नहीं है तो मन छोटा नहीं करना है लड़ों को दोनों हाथिली से प्रेस करेंगे चप्टा करतीजे वैसे भी बहुत अच्छा लगेगा आप चाहे तो चाको से कट कर निसान लाकर डिजाइन कर सकते है पर वो बहुत टाइम टेकिंग मैटर है दिजाइन तो बस आखों की तसलिये स्वाद बिल्कुल दोनों का सेम रहेगा फ्राइ करने के लिए कड़ाई में ज़्यादा तेल लेना है ताकि ठेवका बिल्कुल इसमें डूप जाए तेल जब बिल्कुल गरम हो जाए तो हाई फ्लेम में हर एक पीसेज को हमें तेल में छोड़ना है सारे पीसेज जब डालना कम्प्लीट हो जाए तुरत बाद गैस के फ्लेम को मीडियम कर देना है स्टार्टिंग के हाई फ्लेम में इसके आउटर लेयर सेट हो जाएगी और बिखरेंगे नहीं मीडियम फ्लेम में तीन से चार मिट कुखोने के बाद बहुत ही नाज़ुक तरीका से आहिस्ता से इसे हलका सा हिलाईए ताकि नीचे सट ना पाए और 5 मिनिट होते ही हर इक पीसेस को आहिस्ता से पलट देना है और फ्लेम को कर देना है लो फ्रेंट्स जैसे में बता रहे हूं उसी तरीका से आपको फ्राइंग प्रॉसस को फॉलो करना है तब जाके आपको बेटर रिजल्ट आएगी और इस low medium flame में आपको तब तक fry करना है जब तक ना इसमें एक golden brown color आजाए और कोई भी परिशानी हो तब comment करके पूछ सकते हैं और please comment करके बताए कि आप कौन सा city एफिक कांट्री से watch कर रहे हो एक batch fry होने में लगवग 15-20 मीट लगेगी जब अच्छा से cook हो जाए तो इसे बहुती नाजुक तरीका से उठाकर एक छनी में लग दीजे ताकि जो एक्स्ट्रा तेल है न वो निकल जाएगी ठेकों में ये जो फटनी की दरारे दिख रही है ये बिल्कुल नार्मल है इसका मतलब ठेकों बहुती खस्ता बना है गरम हालत में ये बहुती नरम होती है और आसाहीं से तूट जरती है लेकिन जैसे ही ठंडी हो जाएगी बिल्कुल सेफ हो जाएगी इसलिए फ्राई करते वक्त इसे बहुती सौफ्टली हैंडिल करना होता है एक बैच हो गया है इसी तरीका से सारे को फ्राई कर ले रहा है ये सौफ में बहुती टेस्टी होती है बिल्कुल खस्ता बिस्किट जैसे होती है इसे बना कर आप महिन नवर के लिए बिना फ्रीज के स्टोर कर सकते हो या फिर बच्चों को टिफिन में दे सकते हो या फिर किसी सफर में जा रहा हो तो बना कर साथ में रख सकते हो वीडि दिखाए स्वास्त रहे फिर मिलते हैं अगले वीडियो पे तिल देन गुड़ बाई